नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है शिवा क्या दोस्तों आप महीने के 10-15,000 रुपे कमाना चाहते हैं वो भी कॉपी-पेस्ट के मैथर्ट से तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखने चाहिए वही पर दोस्तों आप मेंसे से बहुत से ज़रूरूग होंगे जिनके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या ऐसा कुछ मुम्किन है? जी हाँ बिलकुल ऐसा मुम्किन है मैं जबी तो आप सभी के लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताऊँगा कि कैसे आप बिना जादा मेहनत करें पैसा कमा सकते हैं, घर बैटे वो भी अपने सिर्फ छोटे से फोन की मदद से बस एक काम करना होगा आपको डेली अपडेट रहना होगा क्योंकि कुछ करना है, कुछ पाना है तो उसके लिए मैनत करना तो बहुत ज़रूरी है वही पर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक चीज कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को प्लीज लाइक कीज़ेगा और साथ ही साथ हो सके तो इसे शेर और कॉमेंट भी करते चाहिएगा वीडियो के नीचे क्योंकि इससे हमें बहुत साथा मोटिवेशन मिलती है तो दोस्तो आप मेंसे ऐसे बहुत से लोंगी जिन्होंने ब्लॉगर की बारे में तो सुना ही होगा जिन लोग ने नहीं सुना उन सभी को मैं बता दू कि ब्लॉगर एक अमेरिकन ऑनलाइन कॉंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है जिसे गूगल होस्ट करता है और एक तरीके से गूगल का ही पार्ट है जिसमें आपको कोई भी दोका दाड़ी या फ्रॉट का केस नहीं मिल सकता है तो आप पे फिक्र होके इसके अंदर अपना टाइम इंवेस्ट कर सकते हैं तो दोस्तो ब्लॉगर एक ऐसी चीज है जहां पर लोग बाग अपने अच्छा अनुसार पोस्ट शेयर करते हैं मतलब पोस्ट शेयर करने से मतलब है कोई एक आर्टिकल होता का उस ताइक से चीज को शेयर करते हैं कोई poem शेयर करता है, कोई love story शेयर करता है अपने अच्छा अनुसा बना करके कहानिया शेयर करते हैं लोग भाग ऐसा कुछ शेयर करते हैं इसके पर लिखने का काम करते हैं overall दिखा जाए तो तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जरूरे नहीं कि ऐसा ही कुछ आप भी शेयर करें आप news articles भी शेयर कर सकते हैं जो की बहुत ज़्यादा trending होते हैं क्योंकि अक्सल लोग भाग news पढ़ना पसंद करते हैं obviously हर कोई news पढ़ता है तो आप trending topics पे इस पे news लिख सकते हैं जो की बहुत ज़्यादी viral होती है और आपको काफे सारे views देती है तो आज मैं आप सभी को बता हूँ किस तरीके से आपको copy paste करना है news के articles को और जिससे आपको obviously copyrighted content होता है लेकिन आपको copyright नहीं आएगा issue इसके अंदर वो तरीका मैं बता हूँगा लेकिन 100% शॉर नहीं हो सकता कि आपको copyright नहीं आए मतलब 90% तो है कि आपको copyright नहीं आएगा please don't worry about it 10% तो सबका रहता ही है तो आगे बढ़ते हैं वीडियो के अंदर और मैं आपको बताता हूँग लेकिन चलता है स्क्रीन के ओपर जिसमें आपको बताऊँगा कि आपको आपको logger अकाउंट बना रहा है किस तरीके साबको उसको share करना है और किस तरीकिस है के अंदर आपको पैसे मीले है तो सबसे पहले काम करना होgi आपको blogger account बनाना होगा जिसके लिए आपको gudle के उपर जाना होगा Google के उपर जाने के बाद आप इस जगह पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको सामने नीचे की तरफ दिखेगा एक blogger का option तो आप उसके उपर क्लिक करेंगे वैसे ही आपको blogger की mean page पर लेके चल जाएगा यह चीज जहां पर आपके सामने कुछ इस तरीक एक interface होगा वहां पर आप अपना सबसे पहले तो आपना account create कर लिजए अगर आपके पस account नहीं है तो इसके उपर तो आप account create कीज़े अराम से sign in करते ही आपका account create हो जाता है कोई problem नहीं आएगी फिर उसके बाद कीज़े क्या आपको मैं अपनी खुद की blogger account लेके चलता हूं क्योंकि मेरे पास already account बना हुआ है आप tension मत लिजए आपको account बनाने में तो कोई problem नहीं आएगी आराम से बना देंगे फिर उसके बाद क्या करना है आपको इसके अंदर नई post के उपर click करना है तो मैं एक ले लेता हूँ शो का नाम जैसे कि मैंने लिखा अनुपमा इसके related मैंने news article लिया तो मैंने कोई साभी एक website है उसमें से उसको choose कर लिया फिर इसके बाद मैंने इसको select करा select करने के बाद मैं इसको paste कर दूगा मेरे new post के अंदर और इसके बाद इसके अंदर एक काम करना होगा आपको कि आपको ऐसा ही same to same article नहीं paste करना है इसके अंदर आपको कुछ changes करने होंगे काफे सारे changes आप देख सकते हैं जिस तरही किसे मैं आप इसके अंदर चेंज कर रहा हूँ उस तरही किसे आप भी चेंज कर लीजेगा फिर उसके बाद में आपको इसके अंदर एक अच्छी सी फोटू लेनी है फोटू भी पेस्ट कीजे ताकि आपका ब्लॉगर है वो थोड़ा अट्रेक्टिव लगे और इसके अच्छा असानी से क्लिक करें और पढ़े तो उनको अच्छा लगे पढ़ते हो समय और वहीं पर दोस्तों आप इस तरही किसे पोस्त कर दीजिए आपको दिन के कम से कम 10 से 12 पोस्तों करने ही चाहिए ताकि आपके उपर व्यूज जादा आए और 10 पोस्त लिखने के बाद में आपका अकाउंट आप मोनेटाइजेशन के लिए गूगल के पास अप्रूवर के लिए भेज सकते हो और प्रूफ हो जाता है वो अगर आपके व्लॉगर के उपर कम से कम डेली के 200 से 300 व्यूज आते हैं तो आप अराम से अप्रूफ करा सकते हो उसके बाद में आ आप अराम से अर्निंग कर सकते हो दोस्तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आप एक बाद राय करके देखो आपका ज़रूर काम्याब होगा जो भी आप करना चाहते हैं चीज़ पस एक काम कीजिएगा आप डेली अपडेट रहेगा अगर आप डेली अपडेट रहते हैं तो आपको ज़रूर अर्निंग्स देखने को मिलेगी दोस्तो मैं यहाँ पर आप सभी के लिए के एक्स्ट्रा टेप एड करना चाहूंगा कि हर बार के हर बार आप एक ही सेम वेबसाइट से आर्टिकल्स ना चुराएं क्योंकि उससे कॉपिरेटिट के इशू जादा हो ज और वहीं पर आपको फ्री में आर्टिकल्स प्रोवाइट कर आती है उनके नाम में आपको स्क्रीन पर देदूंगा तो आप वहां से जाके भी आर्टिकल्स कॉपी कर सकते हैं आपको कोई टिकत नहीं आएगी उमीद है आपके लिए वीडियो कारागा साबित होगी और अगर वीडियो पसंद आई तो या वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा कॉमेंट भी करते जाएगा और वहीं पर अगर दोस्तों आप इस वीडियो को देख रहे हैं फेस्बुक चैसे प्लैटफॉर्म पर इसको फॉलो भी कर लीजेगा क्योंकि हम ऐसी कुछ आप सभी के लिए तो प्लीज इसे फॉलो कर लीजे और वहीं पर कर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर प्लीज इसे सस्क्राइब कर लीजे चैनल को ताकि आगयाने वाले अप्टीट से आपसे मिस्त ना हूँ अब टेक किया स्यू नेक्स टा